हेलो दोस्तों, हम यहाँ पर बात करेंगे PNB Housing Finance लिमिटेड वाले स्टॉक से रिलेटेड। शेयर की बात करें तो शेयर आज लगभग तीन परसेंट गिरा है और छह सौ ग्यारह रुपये पे ट्रेड कर रहा है और पिछले अगर हम बॉटम से देखें तो लगभग डबल होता हुआ नजर आया है। तो क्या हमें इस शेयर को अभी लेना चाहिए? तो पूरा technical, fundamental, target, stop loss, इन सभी चीज़ों से रिलेटेड बातें करेंगे और जानेंगे एग्जैक्टली हमें इस पर्टिकुलर स्टॉक्स में क्या करना चाहिए। तो लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा, क्योंकि काफ़ी लोग वीडियोस तो देखते हैं, लास्ट तक वीडियो नहीं देखते और उसकी वजह से क्या होता है, उसके अंदर मिसअंडरस्टैंडिंग पैदा होती है और फिर कुछ भी कमेंट करने लग जाते हैं। तो पहले लास्ट तक वीडियो देखे, उसके बाद अपना जजमेंट दे। ओके, उससे पहले आ, दोगे तो फिर उसमें कोई फायदा रह, रहेगा नहीं। पीएनबी हाउसिंग जब फाइनेंस की अगर बात करें, जैसे कि हाउसिंग फाइनेंस लिखा हुआ है तो हाउसिंग फाइनेंस मतलब हाउसिंग लोन से रिलेटेड ये कंपनी काम करती हुई दिखाई देती है और जैसे पीएनबी का एक पार्ट है और गवर्नमेंट यहाँ पर ये स्टॉक नजर आता है। तो उसी यहाँ पर आपको मोस्टली पता चल गया है कि हाउसिंग से रिलेटेड है, यहाँ पर वही सब चीजें होने वाली है। ओके, यही काम करती है। तो यहाँ पर देखिए ये कंपनी क्या है, customer housing and the non housing loan भी प्रोवाइड करती है, including individual home loans, loan against the property, non residential property loan among others. It is promoted by Punjab National Bank. जैसे कि आप बात जानते हैं पंजाब नेशनल बैंक इनके क्या है, प्रमोटर्स है, उनके पास 32.53% के शेयर प्रमोटर्स की तरह रखे हुए हैं। एज वेल एज एफआईएस की होल्डिंग देखें तो एफआईएस की होल्डिंग यहाँ पर आपको बढ़ती हुई नजर आ रही है, पिछले क्वार्टर से 0.24 से 0.64 हो गई है। डीआईएस की बात करें, डीआईएस की होल्डिंग धीरे लगातार यहाँ पर कम हुई है और पब्लिक की होल्डिंग की बात करें तो 40.85 अब यहाँ से होल्डिंग कम होनी शुरू हो गई है इनकी। तो जब बढ़ती है तो बेकार होता है पब्लिक की होल्डिंग और जैसे ही कम होनी शुरू होती है तो कहीं ना कहीं अच्छा हो रहा होता है। तो 40% में भी आप देखेंगे क्वालिटी इन्वेस्टमेंट होल्डिंग इनके पास 32.11% के शेयर है, बाकी शेयर किसके पास है, 8% के लगभग के शेयर मार्केट में फ्री फ्लोट है। पीएनबी हाउसिंग की बात करें मार्केट कैप तो 10,000 करोड़ रुपए की मार्केट कैप है, मतलब ये स्मॉल कैप कंपनी है। पीई की बात करें 10 का पी है, इंडस्ट्री का पीई 20 का है, तो कहीं ना कहीं सस्ता नजर आता है, बट पीई के बेसिस पे कभी काम नहीं करना। डेट की बात करें 4.99 दिखा रहा है, बट आपको इस पे घबराना नहीं है। क्यों? क्योंकि हाउसिंग फाइनेंस मतलब लोन से रिलेटेड काम है, तो लोन लेना से देने से रिलेटेड काम है, तो ये आपको यहाँ पर देखना नहीं है। तो ये मोस्टली एनबीएफसीज, ब्रोकिंग फर्म और बैंक्स में यहाँ पर नहीं देखना चाहिए। कंपनी की बात करें 655 का, इसने अभी रिसेंटली हाई बनाया था, वहां से नीचे आया है और लगभग बुक वैल्यू के आसपास ही ट्रेड कर रहा है। इंट्रेंसिक वैल्यू आठ सौ इकहत्तर रुपए के आसपास है और यहाँ से यहाँ तक जाता है तो लगभग लगभग थर्टी परसेंट के रिटर्न यहाँ पर बनते नजर आते हैं। मैक्सिमम चार्ट की बात करें तो कभी शेयर यहाँ पर सोलह सौ, सत्रह सौ रुपये, दो हजार रुपये के आसपास यहाँ पर ट्रेड करता था, वहां से गिरावट है और शेयर अब एक नई दिशा पकड़ने के चक्कर में है और शेयर यहाँ पर अच्छे खासे रिटर्न दे सकता है, इसलिए ये शेयर आपके लिए यहाँ पर लेके आया हूँ मैं।
अब बात करते हैं कंपनी से रिलेटेड क्वार्टरली रिजल्ट। तो कंपनी के रिजल्ट देखिए, कंपनी के रिजल्ट यहाँ पर आ, पहले अच्छे आ रहे थे, रेवेन्यू अच्छा था, बट लगातार कोविड के बाद यहाँ पर गिरता हुआ नजर आ रहा, बट उसके बाद जब सुधरता हुआ नजर आया तो लगातार अच्छे आते हुए दिखाई दे रहे हैं इसके रिजल्ट। और कुछ क्वार्टर की बात करें, ईयरली क्वार्टरली बेसिस पे अच्छे खासे रेवेन्यू आ रहे हैं। यहाँ पर मार्जिन की बात करें, फाइनेंशियल मार्जिन वो भी अच्छे आ रहे हैं, 18 17 से सीधे 21 होता हुआ नजर आ रहा है। ओके, और यहाँ पर नेट प्रॉफिट की बात करें, 272 करोड़ रुपीस का नेट प्रॉफिट है, जो कि ईयरली और क्वार्टरली दोनों बेसिस पे अच्छा खासा नजर आता है। ईपीएस कंपनी का बढ़ रहा है, एज वेल एज बात करें NPA तो यहाँ पर देखिए कंपनी के जो ग्रॉस एनपीएज है वो भी ईयरली बेसिस पे कम हो रहे हैं, नेट एनपीएज है वो भी यहाँ पर कम होते हुए नजर आ रहे हैं, और नेट एनपीएज तो यहाँ पर क्वार्टरली बेसिस पे भी कम होते हुए नजर आ रहे हैं। तो कंपनी यहाँ पर और देखिए ईयरली क्वार्टरली दोनों बेसिस पे ग्रॉस एनपीएज भी कम होते, तो एनपीएज का कम होना प्लस में कंपनी का परफॉर्मेंस यहाँ पर बढ़ना एक पॉजिटिव सिग्नल माना जाता है। एज वेल एज प्रॉफिट और ईयरली बेसिस पे हम देखते हैं तो ईयरली बेसिस पे कंपनी का प्रॉफिट यहाँ पर अच्छा खासा है, कंपनी अच्छा खासा परफॉर्म भी कर रही है। ओके, हाईएस्ट एवर तो नहीं है बट स्टिल अच्छा खासा बैक टू ट्रैक आती हुई नजर आ रही है। रिजर्व्स की बात करें, दस हजार करोड़ के आसपास का रिजर्व्स है, जितनी मार्केट वैल्यू है उतने ही रिजर्व्स भी बढ़े हुए हैं। बोरोइंग दे रखी है 51 करोड़ रुपीस के आसपास की, और यहाँ पर देखिए वर्किंग प्रोग्रेस में यहाँ पर इन्वेस्टमेंट तैंतीस सौ करोड़ रुपए, कैश की बात करें तीन हजार करोड़ रुपए, और अब मैंने आपको दिखाई दिया है कि होल्डिंग किस तरीके से है। तो यहाँ पर ज़्यादा शेयर नहीं है, लगभग आठ परसेंट के शेयर यहाँ पर मार्केट में फ्री फ्लोट है। तो आठ परसेंट के शेयर का मतलब, मतलब है आठ सौ करोड़ रुपए। तो आठ सौ करोड़ रुपए तो कोई भी काफ़ी दो चार ग्रुप और फंड मिलके यहाँ पर हिला सकते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर कंपनी के टेक्निकल से रिलेटेड, बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि इस तरह की वीडियो मिलती रहे। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है और सीखना है। जब तक सीखेंगे नहीं तब तक आगे नहीं बढ़ेंगे। ओके, और जब तक फिर डिपेंडेंट ही रहना पड़ेगा आपको कहीं ना कहीं किसी ना किसी के ऊपर। और नहीं सीखना चाहते तो कोई परेशानी नहीं है, हम आपके लिए बैठे हुए हैं। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों सीखना चाहते हो तो भी कोर्स आपके लिए बनाया हुआ है, जहाँ पर technical basics to advance research fundamental सब सिखाया जाता है। वो भी पंद्रह हजार रुपये में, सत्रह हजार पाँच सौ फीस थी बट डिस्काउंट है तो पंद्रह हजार रुपये में फीस है। और ये याद रखिए केवल पंद्रह तारीख तक, दस तारीख चल रही है, पंद्रह तारीख के बाद अगेन सत्रह हजार पाँच सौ हो जाएगी। फॉर यहाँ पर पूरा कंप्लीट कोर्स जब तक आप पूरे सेटिस्फाई ना हो जाए, थ्री मंथ्स की practical learning, strategy use, online notes और सब कुछ सिखाया जाएगा। जब आप यहाँ पर कर लेंगे कोर्स, आप कहोगे कि शायद पहले कर लेता तो आ, आज मुझे लॉस नहीं हो रहा होता। और यहाँ पर लोग फंस जाते हैं ना जो ऊपर के लेवल पे, वहां पर आप कभी नहीं फंसेंगे, इस चीज की मेरी गारंटी है इस कोर्स को करने के बाद, क्योंकि रिस्क मैनेजमेंट सिखाया जाएगा। और अगर नहीं सीखना चाहते काफ़ी लोग बट अपना पैसे को सही से मैनेज करना चाहते हैं, ओके, और किसी को पैसे ना दे के खुद ही मैनेज करना चाहते हैं, तो आपके लिए देखिए यहाँ पर इन नंबर पे कांटेक्ट करेंगे। तो एक WhatsApp group बना रखे है दो, जिनका छोटा PORTFOLIO है one thousand rupees per month देके ओके हमारे ग्रुप के साथ ऐड हो सकते हैं। जहाँ पर यहाँ पर देखिए ये कल दिया था, पॉलीमेट कल ही दिया है, keep your eyes on Polymat. तो पॉलीमेट यहाँ पर देखिए आज लगभग छः सात परसेंट भागा। इसके अलावा देखिए ये शेयर भी दिए गए थे, ये कल का परफॉर्मेंस बता रहा हूँ किस तरीके से यहाँ पर कल का परफॉर्मेंस हुआ। नौ फरवरी को यहाँ पर एक शेयर दिया था, पचास परसेंट एक महीने में होता हुआ नजर आया, पाँच परसेंट ये भागा, दस परसेंट ये पहले भागा, फिर दस परसेंट फिर भागा, फिर दस परसेंट भागा, फिर नौ परसेंट भागा, इस तरीके शेयर। और देखिए आज शेयर कुछ और दिए गए, stock to watch from here. तो यहाँ पर देखिए जैसे ही दिए दस परसेंट का इसमें अपर सर्किट लगा, दस परसेंट का इसमें अपर सर्किट लगा। तो यहाँ पर क्या है, आपको चीजें सीखनी है और ये इस, इस तरीके से दिए। बाकी जिनका PORTFOLIO बड़ा है वो क्या कर सकते हैं, उनके लिए एक मैंने प्रीमियम ग्रुप खोल रखा है। यहाँ पर इन्हीं नंबरों पे यहाँ पर जब आप कांटेक्ट करेंगे उससे रिलेटेड भी यहाँ पर बातें करेंगे और आपको बताया जाएगा। तो जिन्हें सीखना है वो भी वेलकम, जिन्हें नहीं सीखना बट पैसा सही से मैनेज करना है कि उन्हें लॉस ना हो, प्रॉफिट यहाँ पर होता हुआ नजर आए ईयरली बेसिस पे, वो यहाँ पर कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी आ, हम बात करते हैं टेक्निकल से रिलेटेड। देखिए चीजें यहाँ पर आ, यहाँ पर आप देखेंगे जब से शेयर आया है, लगभग हम बात करें दो हज़ार सोलह में आया था, बट दो हज़ार सत्रह से देखें तो एक गिरावट, तो ये क्या है स्टेज फोर। इसलिए मैं क्या कहता हूँ स्टेजेस को समझना बहुत जरूरी है, जब तक स्टेजेस नहीं समझोगे पैसा ऐसे ही बर्बाद होता रहेगा। ओके, और ये स्टेजेस हम अपने रिसर्च पार्ट में यहाँ पर सिखाते हैं। स्टेज फोर, और देखिए कितना, लगभग छह साल, छह साल तक कोई भी मूवमेंट नहीं है, गिरा गिरने के बाद यहाँ से डबल हुआ, बट यहाँ पर लोग अभी भी अटके हुए हैं। तो क्या स्टेज वन चल रही थी, स्टेज वन के बाद यहाँ पर STAGE 2 चालू है अब। ओके, कौन सी स्टेज चालू है, STAGE 2. और पैसा हमेशा STAGE 2 में ही लगाना चाहिए, हमेशा मैं बताता हूँ। यहाँ पर देखिए यहाँ पर एक ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट के बाद एक सेलिंग कैंडल बनी है। कैंडल का ज्ञान पूरा का पूरा यहाँ पर टेक्निकल में दिया जाएगा, तो इसमें भी टेंशन नहीं है। चीजें नीचे गिरती हुई नजर आई, मार्केट का प्रेशर भी था। देखिए ये क्या है, सपोर्ट, इस सपोर्ट को इसने लिया है। ओके, मोस्ट प्रोबेबली चांसेस है कि यहाँ से रिटर्न हो जाए, अदरवाइज हो सकता है कि ये दस बारह रुपए और नीचे आए और फिर यहाँ से रिटर्न हो। जैसे ही रिटर्न हो एंट्री करिएगा। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपकी रिस्क कितनी है, बिल्कुल कम, इसे ही रिस्क मैनेजमेंट कहते हैं, जहाँ पर रिस्क कम हो। ओके, यहाँ पर एंट्री करोगे रिस्क कम रहेगा, थोड़ा छोटा सा स्टॉप लॉस लगाइएगा और यहाँ पर फिर एंट्री करिएगा। और जैसे ही ये 656 का लेवल निकालेगा, ओके, यहाँ पर एक तेजी होगी जो इसे कहाँ तक ले जाएगी, यहाँ तक। ये इसका टारगेट है 925। इंट्रिंसिक वैल्यू कितनी थी, 800 कुछ, लगभग इतना ही है। तो लगभग 50% के टारगेट तो आपके ये हो गए, ठीक है, 51% के टारगेट ये हो गए, जो कि मुझे नजर आता है तीन से छह महीने के अंदर अंदर ये टारगेट आपके आ जाएंगे। फिर यहाँ पर थोड़ी सी गिरावट फिर होगी, बट इससे पहले भी हर्डल्स होंगे, जैसे कि ये हो गया, एक, एक हर्डल ये हो गया, फिर ये हो गया, एक एक लेवल क्रॉस होगा, थोड़ा बहुत नीचे चलेगा, और जैसे ये चल रहा है ऊपर गिरा, फिर नीचे, फिर ऊपर गिरा, इस तरीके से। तो इसे हायर हाइज हायर लोज कहते हैं। और जैसे ही चीजें यहाँ से आएगी तो थोड़ा सा गिरावट होगी दोबारा, और डिपेंड ऑन रिजल्ट्स, ओके, इनके रिजल्ट्स को भी यहाँ पर मैटर करेगा, सब चीज मैटर करेगी। और जैसे ही यहाँ से चीजें निकलेगी तो यहाँ पर अगला टारगेट कौन सा रहेगा, जैसे ही ये 900 और हजार रुपए के लेवल को ग्यारह सौ रुपए का लेवल निकालेगा, सीधा टारगेट है ये वाला सत्रह सौ रुपए का टारगेट है। और सत्रह सौ का अगर टारगेट आता है तो आप खुद समझ सकते हो कि टारगेट रिटर्न कितने हो गए वन सेवेंटी सेवन परसेंट के। तो जिनके पास पेशेंस है और अगर कंपनी ने अच्छा परफॉर्मेंस किया, दोनों चीज, कंपनी ने अच्छा परफॉर्मेंस किया और पेशेंस है, ओके, तो मुझे लगता है कि ये वन सेवेंटी सेवन परसेंट के रिटर्न कोई बड़े कम रिटर्न नहीं है, क्योंकि मार्केट कैप की बात करें तो यहाँ पर स्मॉल कैप कंपनी है, आठ सौ करोड़ रुपए के आसपास की यहाँ पर केवल और केवल फ्री फ्लोट है, तो आठ सौ करोड़ तो कोई भी यहाँ रिटेलर भी अगर चाहे तो मिलके यहाँ पर हिला सकते हैं, शेयर को ऊपर पहुंचा सकते हैं। एफ आईज बढ़ा रहे हैं, डी आईज भी है, एफ आईज भी है, प्रमोटर्स की होल्डिंग भी है, शेयर भी अच्छा है कंपनी। अगर हम बात करें इनके NPAs कम होते हुए नजर आ रहे हैं, परफॉर्मेंस अच्छा खासा है और कंपनी के यहाँ पर आप देखेंगे वॉल्यूम्स भी अच्छे खासे आ रहे हैं, तो ये सब चीज अच्छी खासी यहाँ पर दिखाई दे रही है। क्या बाइंग सेलिंग करनी है? अपनी खुद की स्टडी करके। मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पर छोट कम रिस्क है तो उस हिसाब से मैं यहाँ पर देखूंगा, बट बाइंग सेलिंग की करनी है अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें। चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट करें। होप आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा, नहीं आया फिर भी आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। बाकी किसी को WhatsApp group ज्वाइन करना है तो वन थाउजेंड रुपीज, जो कि बिल्कुल ना के बराबर फीस है, जो कि आप इधर उधर जाके खर्च कर देते हैं। ज्वाइन होइए, स्टॉक्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे ज्वाइन होने पर, ओके। और आपको बताया जाएगा इन स्टॉक्स में ही ट्रेड करके यहाँ पर अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। यहाँ पर देखिए इन नंबरों पे कॉन्टैक्ट, बाकी सीख ले, सीख के अच्छा तो यहाँ पर कुछ अच्छा है ही नहीं सीखने से ज्यादा। Thank you so much, God bless.